हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल मैट्स गुरू मनीश में दोस्तों मैं हूँ MkExpert आज हम लोग बात करेंगे देखिए अब कलज डेडिवेटिव्स और अब कलन डिफ्रेंसियसन अक्सर लोग यह कहते हैं कि अब कलन और अब कलज दोनों एक ही चीज है पस आपको समझना है कि दोनों एक ही चीज है या अलग अलग है हम सुरवात यहीं से करते हूँ आज आपको इस वीडियो में डिफ्रेंसियसन बनाने के मात्र पांच ऐसे तरीके अभण को बताने बहले मात्र पांच तरीका कितना भी खतरनाख से खतर्नाख कितना भी खतरनाख से खतरनाख बस यही 5 से 6 आपको ऐसे तरीके हम बताएंगे जिससे कैसा भी खतरनाक डिफरेंस यह सना जाए आप उसको चुटकी में बज़ा सकते हैं और बिल्कुल आसानी से कहीं पर कोई प्राबलम नहीं होगा यह 5 अनोखा तरीका हम आपके लिए लेकर आए हैं इस वीडियो में लाश्ट तक मने रहिएगा और लाश्ट में जब आपको पूरा कंसिप्ट समाज में आ जाए तो हमारे चनल को सब्सक्राइब जरूड कर लिजएगा और लाश्ट में लाइक करके जाएगा बिल आकन को प्रेस कर लिजएगा आपको हम पहले बता दें कि अबकलज और अंतर क्या है इसका डीटेल वीडियो हम आपके लिए लेकर आएंगे जब इसको स्लेवर से स्टार्ट करेंगे लेकिन आज हम आपको इसके बाड़े में थोरा सा बताते हैं अबकलज जो फंक्सन आपका दिया हुआ होता है ठीक है उसका अबकलज होता है ठीक है और अबकलज करने की बिधी को अबकलण करते हैं समझ में आ रहा है किसी फंक्सन का हम अबकलज करते हैं अबकलज करते हैं यानि डेरिवेटिव्स निकालते हैं उसका ठीक है लेकिन जिस method से निकालते हैं, वो जो method होता है, जो process होता है, उस process को आपकलन करते हैं, आईज़ बास समझ में? दोने में अंतर क्या है, derivatives और differentiation में क्या अंतर है? कि derivatives जो फ़लन आपका दिया हुआ होता है, जो function दिया हुआ होता है, उसका हम derivatives ग्याद करते हैं, ठीक है, लेकिन जिस method से निकालते हैं, जिस process से निकालते हैं, उस process को आप करन करते हैं, तो हमें विश्वास है कि आपको दोनों में अंतर समझ में आ गया होगा, और भी से जान आपके सामने हम लेकर आएं, तो आए, ध्यान देते हैं, वो 5 क्या क्या तरीका है, गोड कीजिएगा, जैसे, कोई भी function आपके पास हो, कोई भी फ़लन हो, कोई भी फ़लन आपके पास हो, ठीक है, यदि वो whole power वाला है, गोड कीजिएगा, whole power वाला, देखिए, आधार में क कुछ रहेगा, कोई function आपका आधार में रहेगा, कुछ भी आधार में रहेगा, और इसके whole power में कुछ आ जाए, whole power में आ जाए, तो ये जो आपका differentiation होगा, इसका power छोड कर, जो आधार में होगा, उसको बटार में होतारेंगे, गोड कीजिएगा, ये बहुत बड़ी confusion होती है, कि किसको बटा में लिखे, क्या कड़े, कैसे बनाए, ये सबसे आसान तरीका है, और इस तरीके से आप किसी भी question को आसानी से बना सकते हैं, देखें, तो करना क्या है आपको, जब whole power लगा हुआ रहें, किसी भी function में हो, चाहे वो polynomial function हो, या trigonometrical function हो, या फिर logarithmic function हो, य यदि उसमें whole power लग जाए, total के bracket में power उपर से लग जाए, तो वैसे condition में आपको क्या करना है, power छोड़के, जो आधार में होगा, जो आधार में होगा, उसको बटा में उतारना है, ठीक है, जो आधार में होगा, उसको बटा में उतारना है, condition number first, यह हो गया power वाला differentiation, और अ घ्यान दीजी दर, log का जो कोनांक होगा, कोनांक समझ रहे हैं न, हाँ, यह कोनांक, log का जो कोनांक होगा, कोनांक में कुछ भी आजाए, sinex आजाए, causex आजाए, x आजाए, कुछ भी आजाए, यह के power x आजाए, कुछ भी आजाए, कुछ भी आजाए, कुछ भी आजाए, क अधिया कुछ भी आ लैंग कुक्ष भी आं गया तो स्हईनिक्सिल्टरांन आपको क्या करना है इसका फी कौनांक बटां में उताखना है क्या उतारिक है क्या उतारना है यह एकली यानि exponential function जब आएगा, जब exponential function आ जाए, तो exponential function वाणा में क्या करना है, आपको एक्सियल फंक्सन के जो आपबर में होगा उसको बटन उतारना है, ठीक seinem इसको बटन ईतारना है, इसके बाद हम देखते हैं कि यदि function आपका रूट में आ जाए, देखिजी, root में आ जाए, यदि function आपका root के अंदर हो, गौड कीजे, root के अंदर कोई फलन आपका दिया हुआ रहेगा, ठीक है, ऐसे तो power वला में यह आ जाता है, लेकिन आपको थरा सा अलग करके हम दिखा देते हैं, कि root के अंदर यदि रहेगा कोई function, तो आपको क्या करन है, root छोड कर, root के अंदर वला को बटा में उतारना है, किसको बटा में उतारना है, root के अंदर वला को बटा में उतारना है, बस समझ में आ गया, यह 5 concept आपके सामने भी हम दिये हैं, और इन ही 5 concept का प्रियोग करके, खतरनाक से खतरनाक प्रशन को आपासानी से बना सकते हैं बस आपको थोरा सा formula याद रखने की जरूरत है वो भी तरीका हम आपको बताने बाले है formula याद कैसे रखेंगे और उसको बनाएंगे कैसे ठीक है formula सिद्ध कैसे करते हैं कैसे उसका differentiation आता हम सब आपको बताने बाले हैं यह 5 concept आपको समझ में आ गया होगा एक वार हम repeat कर लेते तो यह कोई आपका इधर कोई भी काम नहीं करेगा कोई भी आपका रूल काम नहीं करेगा सिर्फ आपको उस समय पावर वाला रूल काम करेगा करना क्या होता है ज्यान दीजेगा power छोड़के जो आपका आधार में है उसको बताने उतारेंगे power छोड़के जो आधार में उ करना है या अप ना करना है जिसमें थड़ से बनाएंगे उसको ना करन करते हैं जिकी तो कैसे करते हैं आपको डी-उइए d x के power 4 और आपको बता है कि whole power में 4 है नहीं हापर whole power में 4 है तो यह आ जागा बटा में d x power छोड़के जो आधार में होगा उता रहेंगे कुछ और इसके बाद यह प्लस x square प्लस 3x प्लस 5 ठीक है और total के power में मालीजे कि 5 ऐसा लिखा हुआ है ठीक है total के power में 5 लिखा हुआ है और इसका आपकलज कर रहा है तो क्या करेंगे देखें d और इसके बाद यह पावर देखें whole power आई है whole power वाला whole power वाला था power को छोड़ देना है power को छोड़के जो आधार में है पूरा उतरेगा बटा में देख लीजेगा x square प्लस 3x प्लस 5 ठीक है चुकि x के सापेक्ष हम अपकलज कर रहे हैं x के सापेक्ष कर रहे हैं इसलिए ब है ना है बताम x था बताम x न नहीं है तो क्या sharp करता है श्रिंख लारूप में इसको ले जाते हैं धीं यह ऊपर जाएगा यह पुड़ा का पुड़ा पार्ट यहां लिखाए और इसके बाद जो है आपको बतामे क्या लीकना होगा और बारी बारी से करना पड़ता है ठीक है दोस्तों चले देखिए और माल लिए जाए कि आपका ऐसा कुछ यह लिखा वाई कि लॉडु कश्या रिभी। कुनांग लोग बला का क्या उतारेंगे कुनांग तो बटा में हो जाएगा आपका डी साइन एक्स डी साइन एक्स बताएगे बटा में डी एक्स आया नहीं आया साइन एक्स आ गया तो क्या करेंगे आप फिर इसको स्रिंद्रा रूप में ले जाएगे तो बटा में इसका पूरा का पूरा डिफरेंसियेशन खतम एक भी कुछ से अलग हम नहीं ले जाएंगे पूरा का सब के सब तो differentiation को यही 5 खतरनाक रूल से हमेशा बनाएंगे हमेशा इसी का प्रियोग करेंगे आपको थोड़ा से याद करना पड़ेगा लेकिन concept आपका यही 5 रहेगा पांच concept ही पूरा का पूरा differentiation बनवाएगा आपसे बस आप पूरे वीडियो में बनढ़ी आराम से ध्यान से देखि और कुछ बात करते हैं जैसे देखिएगा यहां देखते हैं साइन स्कूर एक्स साइन स्कूर एक्स का differentiation करना है आपको यहां दीचेगा यह होल पावर में 2 है होल पावर है ना तब पावर छोड़के जो है उतारेंगे क्या हो जाएगा डी साइन एक्स होगा या नहीं होग बता दिये थे कि जब होल पावर आ जाएगा तो कोई रूल काम नहीं करेगा सिर्फ और सिर्फ पावर छोड़के उतारेंगे होल पावर वला में यदि होल पावर नहीं रहेगा तो बाकी सब चिक करेंगे कि लोग बला का कुनांग जाएगा साइन बला का कुनांग तो रूट के अंदर वाला का रूट के अंदर वाला लिखाएगा यह सब तभी काम करेगा जब होल पावर नहीं रहेगा तब ठीक है देखे तो यह होल पावर छोड़े उतारेंगे तो साइन एक्स बटा में डी एक्स आया नहीं आया उपर ले जाएए डी साइन एक्स अब अनुपात का ऑपावर में से घटा लिजे और साहिन का इपर्शां कृस घटा जाएगा तो हैसे मनता है एक सवाल जस्ट अपसे पूरा चेप्टर आप खुद बनाएगेए यौदि आप पुड़ा का फुरा विडियो धेख लेते हैं चलिए देखे तुमसेंद ये समान लिए के पावर बला गया इक हम लागए कोई लिखा हुआ है क्या लिखा क्या ट्यक्राइब करें से कि यदि क्या उतारने के लिए क्वाल टारने के लिए जो रहेगा समय 17 खैक अब हमें जूरेगा लौकिक्स प्क्लाव करें लॉ Mr. G दी लॉग एक्स बटा में डी एक्स नहीं आया था इसलिए उपर एक बर और ले जाना पड़ा एक्स अब देखिए इसका कुनांक आएगा ना तो बटा में क्या आजाएगा दी एक्स हो गया एक्स का डिफ्रेंसियेशन एक्स ही होता है जो पावर में रहेगा जयां काते हो बसंब्रियो बनेका उस से बनाना है जितना आपको बताए बही बस उसी का प्रियो करना है एक पुड़ा का पूरा डुफ्रेंसियस्न न बने Jud 17 कुंद 7 करना है कि तिर्कूनमियतियां पातगा कुणांग कुश्चतर नर पहले डहें प स्द webpage नहीं पहले जो पुर्रेंसियां में Lिखे ये एक अदम मिचे फिर इसका कुनां को तारी हे इसका इसका में ऑफर रहा घाया कोई बात नहीं है ठाहिज नहीं किके- congregation हो गया डी चैनना का के हुए इस का जागा सिंपल कॉस प्लस x और इसको घाएगा 1 बटे 1 प्लास- il एक्स स्वार एक्स के बटेज जगह पर क्या, आपर दीखेए था, x के जगह पर क्या है, x के जगह पर क्या है e के पावर x K jaunin, यानि हो जाएगा cos tan inverse e k power x into e k power x और बटा में आपका हो जाएगा 1 plus देखिए power to power गुना करेंगे ते क्या हो जाएगा e k power 2 x ओ यह differentiation कहां भार यह differentiation differentiation का हर एक सवाल आपको इन ही 5 खतरनाक method से इन ही 5 खतरनाक concept से आप आसानी बना सकते हैं हर एक सवाल का जवाब ठीक है दोस्तों यदि आपको हमारे concept अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरोड़ कीजिएगा और हमारे चैनल पर नए भीवर हैं तो नीचे रेट क्रण में सब्सक्राइब बटन होगा उसे दबा लीजिएगा आपको इसका फार्मूला और इससे आगे का वीडियो चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरोड़ लिखेगा धन्यवाद सब्सक्राइब।